नमस्कार होमगार्ड भाइयों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने एजुकेशन और सबसे तेज न्यूज वाले चैनल में। फ्रेंड, चैनल पर फर्स्ट बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें ताकि आपको आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, आज हो चुकी है 13 मई 2020। आज की जो होमगार्ड से संबंधित अलग अलग स्टेट से जो महत्वपूर्ण खबरों की अपडेट है उसकी सटीक जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण बनने वाली है, तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिए और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, जिससे कि हमारा मोटिवेशनल बढ़ सके और आपको आपकी जो होमगार्ड से संबंधित जो भी खबर है अलग अलग स्टेट से वो आपको सबसे पहले टाइम टू टाइम डेली मिलती रहे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में होमगार्ड के लिए बड़ी खुशखबरी, UP होमगार्ड खुशखबरी, उन्नीस हज़ार ड्यूटी बहाली आदेश हुए जारी, सभी राज्य के होमगार्ड के लिए जरूरी खबरें। तो बढ़ते दोस्तों आज की सबसे पहली अपडेट की ओर। पहली अपडेट उत्तर प्रदेश से हमें मिली फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देखो उत्तर प्रदेश के जो होमगार्ड जवान हैं उनके लिए बड़ी खुशखबरी, लॉकडाउन में बड़ा तोहफा। कोरोना संकट में उन्नीस हजार अतिरिक्त होमगार्ड्स को मिली ड्यूटी, फ्रंट लाइन पर संभाल रहे हैं मोर्चा। दोस्तों यहाँ पर आप देखो बड़ी अपडेट, कोरोना के प्रकोप के कारण लॉकडाउन का पालन कराने के लिए जिलाधिकारियों एवं पुलिस कप्तानों की मांग पर प्रदेश के तिहत्तर जिलों में उन्नीस हजार पचपन अतिरिक्त होमगार्ड्स को तैनात किया गया है और इन्हें फ्रंट लाइन कोरोना वॉरियर्स की भूमिका दी गई है। और इससे पहले प्रदेश में छियासठ हज़ार आठ सौ पचास होमगार्ड्स ड्यूटी पर लगाए गए थे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखो बड़ी अपडेट UP होमगार्ड के लिए कि उन्नीस हज़ार पचपन होमगार्डों की ड्यूटी अब वर्तमान समय में लगाई गई है। ड्यूटी बहाली आदेश हो चुके हैं जारी, फ्रंट लाइन पर तैनात रहेंगे होमगार्ड जवान। होमगार्ड के इन जवानों को लॉकडाउन में फंसे लोगों को राशन सामग्री व भोजन पैकेटों के वितरण करने, उन्हें चिकित्सकीय सहायता दिलाने, चौराहे व बैरियरों पर वाहनों की चेकिंग तथा यातायात व्यवस्था में लगाया गया है। अन्य प्रदेशों व तथा प्रदेश के अन्य जिलों में लॉकडाउन में फंसे नागरिकों व श्रमिकों को उनके गृह जिलों में पहुंचाने के लिए लगाई गई बसों में अभी जरूरत के अनुसार होमगार्ड्स के जवान को भी भेजा जा रहा है। और इसके अलावा अस्थायी जेलों की सुरक्षा व्यवस्था में भी होमगार्ड्स के जवानों की तैनाती की गई है। और यहाँ पर आप इसको प्रमुख सचिव होमगार्ड अनिल कुमार ने बताया कि कोरोना संकट में उनका विभाग पूरी क्षमता से अपना दायित्व निभा रहा है और इसके लिए अलावा विभाग के अधिकारियों, कर्मचारियों व जवानों ने स्वेच्छा से सहयोग कर छियालीस दशमलव पचास लाख रुपए एकत्रित भी किए और यह धनराशि मुख्यमंत्री राजकोष में भी जमा करवाई है। और इसी तरह की अपडेट और, और लगी है यहाँ पर आप देख सकते हो ग्यारह मई के हैं, कोरोना संकट में उन्नीस हजार अतिरिक्त होमगार्ड जवान को मिली है ड्यूटी। दोस्तों बड़ी अपडेट है, उत्तर प्रदेश सरकार ने इस जो कोरोना संकट में भी होमगार्ड जवानों को ड्यूटी दी है, उन्नीस हजार होमगार्ड जवानों को फ्रंट लाइन पर संभाल रहे मोर्चा प्रमुख संवाददाता। राज्य मुख्यालय कोरोना के प्रकोप के कारण लॉकडाउन का पालन कराने के लिए जिलाधिकारियों एवं पुलिस कप्तानों की मांग पर प्रदेश के तिहत्तर जिलों में उन्नीस हजार पचपन अतिरिक्त होमगार्ड्स को तैनात किया गया है और इन्हें फ्रंट लाइन पर कोरोना वॉरियर्स की भूमिका भी दी गई है। और इससे पहले प्रदेश में छियासठ हजार आठ सौ पचास होमगार्ड ड्यूटी पर लगाए गए थे और इसके अलावा अभी वर्तमान में उन्नीस हज़ार पचपन होमगार्ड जवानों की ड्यूटी बहाली आदेश जारी कर दिए गए हैं।
और अगली अपडेट यहाँ पर आप देखो उत्तर प्रदेश के आगरा से हैं कि प्रवासी को छोड़ने दूसरे राज्यों में गए होमगार्ड्स फंसे। दोस्तों बड़ी अपडेट 10 मई 2020 की है कि श्रमिक स्पेशल ट्रेनों से गुजरात से लौटे मजदूरों को सुरक्षित छोड़ते दूसरे राज्य में, दूसरे ज़िले में गए होमगार्डों की मुसीबत बढ़ गई है। प्रवासियों को संबंधित जिलों तक छोड़ने के बाद दूसरे जिलों की बसें सीधे अपने डिपो में पहुँच गई हैं और होमगार्डों को वहीं उतार दिया गया है। अब होमगार्ड वाहन न चलाने के कारण इन उन जिलों से वापस नहीं आ पा रहे हैं और स्पेशल स्पेशल ट्रेनों से कई जिलों के मजदूर आ रहे हैं और इन मजदूरों को जिला प्रशासन निगम की बसों से दूसरे राज्यों, दूसरे जिलों में भेजा रहा है और कासगंज डिपो के पास पर्याप्त बसें न होने के कारण दूसरे जनपद की भी बसें लगाई गई हैं और दूसरे जिलों को मजदूरों को बसों से सुरक्षित छोड़ने के लिए होमगार्डों की ड्यूटी लगाई गई थी। अब वह कई होमगार्ड जवान मुसीबत में फंसे हुए हैं। और अगली जो अपडेट यहाँ पर आप देखो, दुर्घटना ड्यूटी दे रहे तीन होमगार्डों को वाहन ने टक्कर मारी, एक की हुई मौत। दोस्तों दैनिक भास्कर ऑनलाइन न्यूज़पेपर उसी के माध्यम से अपडेट लगाई गई है कि नेशनल हाईवे बावन पर भंवरसा गांव स्थित चौकी पर ड्यूटी दे रहे तीन होमगार्ड जवानों को रविवार रात एक अज्ञात वाहन ने टक्कर मार दी और इससे तीन गंभीर घायल हो गए। जिला अस्पताल में प्राथमिक उपचार के लिए बस बाद तीनों को कोटा रेफर किया गया, जहां एक की मौत हो गई। और झालरापाटन सीआई जगदीश मीणा ने बताया कि होमगार्ड्स लक्ष्मी नारायण, सुरेश चंद्र व दुर्गालाल पुत्र लालचंद भील भंवरसा गांव स्थित चौकी पर रविवार रात को ड्यूटी दे रहे थे। तभी एक अज्ञात वाहन ने तीनों को टक्कर मार दी, जिससे कि तीनों गंभीर घायल हो गए और तीनों को गंभीर हालत में जिला एसआरजी अस्पताल लाया गया और वहां उपचार के बाद तीनों की हालत में सुधार नहीं हुआ पर तीनों को कोटा रेफर किया, जहां सुरेश चंद्र की मौत हो गई है। तो दोस्तों ये थी आज की होमगार्ड जवानों से जुड़ी जो मुख्य खबरों की अपडेट। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करके दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर कीजिएगा। और वीडियो के नीचे जस्ट लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन होगा, जिसे दबाकर आप चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thanks for you watching my video.